हेलो एवरीवन, आज हम लोग क्लास फोर इन्वायरमेंटल का चैप्टर नंबर फोर एयर पढ़ेंगे और इसका क्वेश्चन आंसर देखेंगे। Air is present all around us. हवा हमारे चारों ओर उपस्थित है। You did some experiments related to it in class three. आपने क्लास थ्री में इससे रिलेटेड कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए होंगे। Do you remember? क्या आपको याद है? We can not see air but we can feel it. हम हवा को देख नहीं सकते लेकिन उसको महसूस कर सकते हैं। For the trembling leaves of tree, जैसे कि पेड़ की जो पत्तियां उनके हिलने से। Write down any three things by which you feel the presence of air. आपको थ्री ऐसे थिंग्स के बारे में लिखना है जब आपने हवा को महसूस किया हो। First, we feel air when the air is flow of out from the our body. जब हवा हमारे शरीर से होकर गुजरती है तब हम उसको महसूस कर सकते हैं। Second, blow air inside a balloon. जब हम हवा को गुब्बारे में भरते हैं तब भी उसको महसूस कर सकते हैं। When we sit in front of in front of fan we can actually feel the air. जब हम पंखे के नीचे में बैठते हैं तब भी हम हवा को महसूस कर सकते हैं। We use air to blow a horn. हवा का यूज हम किसी भी प्रकार की जो सीटी आती है, बाजा आता है, उसको बजाने में करते हैं। Write down the names of three games and toys in which air is used. ऐसे थ्री गेम्स के बारे में लिखिए जिसमें एयर का यूज होता है। फर्स्ट है balloon, second cycle pump and third है float. In your daily life for what purpose do you need air in addition to the activities given above. आपको अपने दैनिक जीवन में किन कार्यों के लिए हवा का उपयोग आप लोग करते हैं? तो फर्स्ट है फॉर द ब्रीथिंग, सांस लेने में तो सभी हवा का उपयोग करते हैं। सेकंड मेंटेनिंग टेम्परेचर, टेम्परेचर को मेंटेन करने में। थर्ड है air is used to dry clothes, कपड़ों के सूखने में भी हवा का उपयोग होता है। Looking at the pictures given below, in which direction is the air blowing, indicate with an arrow mark also. Picture को देख करके बताना है कि हवा किस दिशा में बह रहा है और उसके अकॉर्डिंग हमको यहाँ पे एरो लगाना है। देखिए हवा इस दिशा में बह रही है तो हमने ऐसा एरो लगाया और इसमें हवा इस दिशा में बह रही है तो हमने इस तरह का एरो यहाँ पर लगाया। Come let's do some interesting experiments regarding air. हवा से रिलेटेड कुछ मज़ेदार हम लोग यहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स करेंगे। Blow a piece of paper, how far does it go? Now make a ball of paper, can you blow it into an empty bottle? Do and see. For the take a plastic bottle and a shown in the picture, put it horizontally on the table, then put the paper ball in its mouth and and blow it. What happened? Did the paper ball go inside? देखिए, सबसे पहले आपको जिस तरीके से पिक्चर में बॉटल को रखा गया है इस तरीके से, से इसको रखना है। उसके बाद इस बात का ध्यान रखना है कि जो बॉटल है उसका माउथ सकरा हुआ हो, ठीक है। उसके बाद उसमें एक पेपर का बॉल बना करके उसमें हवा डालते हुए उसको अंदर डालने का कोशिश करना है। Tell your friends also do this experiment. अपने फ्रेंड्स को भी आपको बोलना है कि वो भी इस एक्सपेरिमेंट को करें। What happened, discuss about it in the class and write down. अब आपको डिस्कस करना है कि आपने जब ये एक्सपेरिमेंट किया तो क्या क्या हुआ और उसको यहाँ पर लिखना है। Experiment number 2, take an empty plastic bottle. Come let's see what whatever this empty bottle is really empty. Cut the bottom of this bottle. Now tie a balloon at the mouth of the bottle. Now slowly sink the bottle into a bucket full of water as shown in the picture. सबसे पहले हमको एक एम्प्टी बॉटल लेना है और उस बॉटल का जो माउथ एरिया है उस पर हमको एक बैलून लगा देना है और उसका जो बॉटम का एरिया है, नीचे वाला एरिया, उसको कट कर देना है। अब उस बॉटल को वाटर से भरे हुए बकेट यानी कि पानी से भरे हुए बाल्टी में धीरे-धीरे नीचे लेते जाना है और देखना है कि क्या होता है। After the bottle is sunk, write down whatever you see. जब बॉटल नीचे गया तो आपने क्या देखा, आपको लिखना है। Now slowly bring the bottle up, see what happened. अब बॉटल को धीरे-धीरे आप ऊपर लेकर के जाइए और देखिए कि अब क्या होता है। Experiment number 3, take a thick polythene bag. आपको एक मोटा पॉलीथीन का बैग लेना है। It should not have any holes, जिसमें कि एक भी छेद ना हो। Tie the tube of an old pen to the mouth of the bag. अब आपको एक ओल्ड यानी कि एक पुराना पेन लेना है और उसको उसके माउथ एरिया को इससे बांध देना है। The tube should be open on both side. जो भी ट्यूब आप लेंगे वो दोनों साइड से खुला होना चाहिए। Now put this polythene bag on the table and put some books on it. अब आपको जो पॉलीथीन का बैग है उसको टेबल पे रखना है और उसके ऊपर में कुछ बुक्स रखना है। Now blow into the bag. और, अ, जो पॉलीथीन का बैग है उसका जो एक सिरा खुला तो ओपन था, अ, जिसमें आपने एक ओल्ड पेन को डाल रखा था, उस सिरे से आपको इसमें हवा देते जाना है। What happens, what happened when air was filled in the bag. क्या होता है जब बैग में हवा भर जाता है, आपको यहाँ लिखना है क्या होता है। When the bag is filled with air the weight of how many books can it bear, do and see. जब, अ, जो बैग है पॉलीथीन का उसमें पूरी तरीके से हवा भर जाता है तब वो कितने बैग को उठा पाता है। आपको यहाँ उन बैग का जो नंबर, कितने बुक को उठा पाता है, उस बुक के नंबर को यहाँ काउंट करके लिखना है।
एयर एंड हीट, हवा और गर्मी। What happens if the air gets hot? क्या होगा अगर हवा गर्म हो जाएगी? Let's do an experiment. चलिए इसके लिए एक प्रयोग करते हैं। Experiment number 4, take a bottle made of glass. एक ऐसा बॉटल लीजिए जो कि कांच से बना हो। Open the cap of the bottle, और उस बॉटल का जो ढक्कन है उसको खोल दीजिए। Now insert the bottle upside down into water. अब इस बॉटल को इस तरीके से पानी में डालना है। Insert only half the bottle, और बॉटल को केवल आधा ही डालना है पानी में। Now tell your friend to rub his palm and hold a shown in the picture. अब अपने दोस्त से कहिए कि वो बॉटल को इस तरीके से पकड़े अपनी हथेलियों से और उसको रब करे, यानी कि उसको रगड़े। You keep on watching the layer of water. What happened when the bottle was held after rubbing the palm? क्या होता है जब बॉटल को हाथों से रगड़ा जाता है? यहाँ पे आपको लिखना है। You will see a bubble in water. आप देखेंगे कि पानी में कुछ बुलबुले हैं। Where did this bubbles bubble come from? ये बुलबुले पानी में कहाँ से आए? आपको यहाँ पे लिखना है। मेक योर ओन पैरासूट. आपको अपने लिए पैरासूट बनाना है। Take a big polythene bag, cut it into two handkerchief like pieces. आपको एक पॉलीथीन का बैग लेना है और उसको रुमाल के शेप में कट कर लेना है। Now take 4 cords of the same length and tie them to the 4 corners of the piece of polythene. अब आपको ऐसे 4 रस्सी लेना है, धागा लेना है और उसको जो रुमाल था, रुमाल के शेप में आपने जो पॉलीथीन के बैग को काटा हुआ था उसके चारों कॉर्नर्स में उसको टाइट से बांध देना है, ठीक है, टाई कर देना, बांध देना है। Now tie the second side of all the cords. The length of all the cords should be the same even after they are tied. अब आपने जो, अ, सेकेंड साइड को भी बांधा था उसका लेंथ भी सेम होना चाहिए। Now tie a pebble on where all the cords meet. और जहाँ पे ये चारों जो धागे जहाँ पे मिल रहे हैं वहाँ पे आपको एक पत्थर बांध देना है। Now after folding it throw it upward. आप देखेंगे कि आपका जो पैरासूट है ऊपर की ओर जा रहा है। See how it comes down flying in the air. देखिए कि वो हवा में कितने ऊपर जाता है। If a hole is made in the parachute will it be able to fly in the air? Think and tell. अगर इस पैरासूट में एक होल कर दिया जाए, एक छेद कर दिया जाए, तो क्या ये हवा में उड़ेगा? सोचिए और लिखिए। अगर ह-, उसमें होल करने के बाद भी हवा में उड़ेगा तो यहाँ यस लिखिएगा, और होल करने के बाद अगर हवा में नहीं उड़ता है तो आप लोग यहाँ पर नो लिखेंगे। Make two holes in the polythene of the parachute. Now fly it again. Did it fly in the air the same way. अब आपको जो पैराशूट है उसमें टू होल्स करना है, दो छेद करना है और उसको फिर से उड़ा करके देखना है। अगर वो फिर से उड़ता है तो आपको यहाँ पर यस लिखना है और नहीं उड़ता तो नो लिखना है। अब हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर देखेंगे। ओरल क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, is air present all around us? क्या हवा हमारे चारों ओर उपस्थित है? इसका आंसर होगा yes, air present all around us. हाँ, हवा हमारे चारों ओर उपस्थित है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, when an empty glass is sunk in the water and tilted bubble bubbles come out of it, why? जब एक एम्प्टी ग्लास को पानी में डुबाया जाता है तो उसमें बबल्स आते हैं, क्यों? Answer, an empty tumbler lowered into a glass beaker containing water on tilting so bubbles of air coming out because when the tumbler is filled, uh, is tilted, water enters inside it and air comes out in the form of bubbles. जब हम जो एम्प्टी बॉटल था उसको वाटर के अंदर में उसको संक करते हैं, डुबाते हैं, तो उसके अंदर पानी घुसते जाते हैं और उसके साथ ही हवा भी घुसते जाते हैं, इसलिए वहाँ पे बबल्स बनने लगते हैं। रिटर्न क्वेश्चन फर्स्ट है, tick right the right answer and cross the wrong answer given below. First है, we can see air, wrong, क्योंकि हम हवा को देख नहीं सकते, ओनली फील कर सकते हैं। There is no air around us, हवा हमारे चारों ओर नहीं है, ये भी रॉन्ग है क्योंकि हवा तो हमारे चारों ओर है ना। Air expanded when heated, right. Second है, give two examples where air is used. ऐसे टू एग्जाम्पल्स देने हैं जहाँ एयर का यूज होता है। First, air helps to dry clothes, हवा का यूज कपड़ों को सुखाने में होता है। Second, air make makes the fire burn, और हवा आग के जलने में भी हेल्प करता है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, how do we feel air, हम हवा को कैसे महसूस कर सकते हैं? Answer, when we blow air in a balloon we can feel the air pushing on the balloon. जब हम एक गुब्बारे में हवा भरते हैं तो हम हवा को महसूस कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग इसमें और भी लिख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.